और एक जबरदस क्रिकेन मैच का लुफ्ट उठाने के लिए हम सब तयार है आज पिछ काफी ड्राइ लग रही है स्पिनर्ज आज एक बड़ी भूमी का निभा सकते हैं सब का स्वागत है इस खूप सुरग मैदान में टॉस के लिए यहां पर मौझूद है दोनों टीम के कप्तान और मैच रेफरी कैप्टन ने यहां टॉस जीत कर तुरंथी बल्ले बाजी का निर्ने ले लिया है आपके स्क्रीन पे है दोनों टीमों की खिलारी जो आज मैदान में उतरेंगे स्वागत है आप सबका इस शानदार स्टेडियम में अमपाईज नई गेंड के साथ पिछ की तरफ बढ़ते हुए ओपनिंग बैट्सन पिछ की और बढ़ते हुए तेज गेंड बास को लाया गया है सब तयार इनिंग्स की पहली गेंड के लिए चतुराई से गेंड बाज ही कर रहे हैं गेंड बाज गेंड बाज अच्छी ले में लग रहे हैं क्या ये विकेट ले पाएंगे चली देखते हैं बड़ी अचार रन गेंड बल्ले से लगते ही उसका परिणाम तैथा साधा रन गेंड बाजी और देखा अपने बल्ले बाज ने पूरा फाइदा उठाया बड़िया फॉर्म में लग रहे हैं बल्ले बाज बड़िया गेंड बिल्कुल कनेक नहीं कर पाएं बल्ले बाज बल्ले बाज पिछली गेंड पर बड़े अंकमफर्टबल लगे आसानी से केला एक रन के लिए बल्ले बाज के फुटवर्ट पे सवाल उठाते हुए गेंड बाजी बहुत ही बड़िया बल्ले बाज जरूर पिछली गेंड के बारे में सोच रहे होंगे तेज कराना शौट चार रन के लिए क्या फूट टाइमिंग थी बल्ले बाज ने काफी अच्छा बैलन्स मेंटेन किया वहाँ पर दर्शकों ने बढ़िया माहौल बनाया है आज क्वालिटी क्रिकेट जो देखने मिल रही हुने क्या शौट लगा है फील्डर्स बने दर्शक क्या बढ़िया खेला है कॉन्फिडन्स शौट गेम की गती से बीट हुए बल्ले बाज रुमान्चक गेम बाजी और यह आया इनका फेमस सल्यूट और दर्शक भी खोश बल्ले बास पेविलिन का लंबा रस्ता तेह करते हुए फील्डिंग टीम जैसा आप देख रहे हैं बड़े खुश है इस विकेट के बाद कप्तान ने बड़िया फील्ड लगाई है और गेन बाज भी फील्ड के अनुसार ही गेन बाजी कर रहे है शानदार शौर गेन सीधी बाउंडरी लाइन की तरह जाती हुई क्या ला जवाब शौर्ट और वी प्ले में और भी खूबसूरत लग रहा है जब ये फुल फार्म में होते हैं गेन बाजों के च्छके छुड़ा देते हैं चार रन मौका मिला और कैशिन किया बल्ले बाज ने सुन्दर टाइमिंग के साथ ये शौर्ट खेला है यहाँ पर ले बाज ने गेन बाजों को ज्यादा अनुशासन से गेन बाजी करनी होगी अब और बॉल सीधा फील्डर के पास और ये आउट इस विकेट की तलाश थी ने कैप्टन काफी खुश गेन बाज से अपनी पारी की शुरुआत में संबल कर खेलना होगा अब ले बास को वाह क्या कड़क शॉट मारा है लेंग काफी जल्दी पिक की वहाँ पर बल्ले बाजने लेंग के लेंग की बाजने पाउर प्ले की समापती कप्तान आप दो से ज्यादा फील्डर्स थर्टी यार्ट सर्कल के बाहर रख सकते हैं बड़ा शौर बैतरी टाइमिंग छे रन के लिए ये इन सीधा बल्ले के बीच से निकली वाँ भीमी गेंद इस पिच पे एक अच्छा विकल्प होगा गरारा शौर और पहुचा दिया है ग्राउंड के बाहर इतना असान नहीं है इस शौर्ट को एक्जिक्यूट करना करारा प्रहार बल्ले बाज का छे रन के लिए शानदार बल्ले बाजी बोलर को इशारा करके बता रहे कि अगली गेंद कहा जाने वाली है विश्वाज बरा शौर्ट था ये अच्छी बल्ले बाजी कप्तान ने अपने रिसोर्स को बहुत अच्छी तरह से यूस किया है बहुती लंबा और उन्चा शौर्ट लगाया है छे रन सुन्दर टाइमिंग के साथ ये शौर्ट खेला है यहां बल्ले बाज ने बहुती लंबा और उन्चा शौर्ट लगाया है छे रन क्या बढ़िया खेला है कॉन्फिडेंश शौर्ट बढ़ा शौर्ट बहतरी टाइमिंग छे रन के लिए विश्वाज बढ़ा शौर्ट था ये अच्छी वल्ले बाजी देखते हैं स्पिनर को इस पिच पर कितना परचेस मिलता है शान डार शौर्ट दिल खुश हो गया ये शौर्ट देखकर विश्वाज बढ़ा शौर्ट था ये अच्छी वल्ले बाजी रन रेट बढ़ाने के लिए थोड़े चांसेज लेने होंगे अब करारा शौर्ट बले बाज का और ये छे रन दोनों ही बल्ले बाज अपसेट हो चुके हैं क्रीज पर दोनों ने पेच को अच्छी तरह समझ लिया है गेन सीधा बल्ले के बीट से निकली वहाँ बल्ले बाज को बिलकुल आइडिया नहीं था उस गेन को कैसे खेले बड़े शौर्ट मारने के पहले बल्ले बाज को पिछ पर थोड़ा समय बिताना होगा बल्ले के बीट से निकला ये शौर्ट क्राउड में जा गिरेगा पूरी तरह नियंतरन में थे बल्ले बाज तगणा शौर्ट बल्ले के एकदम बीच से निकली ये गेन इतना आसान नहीं है इस शौर्ट को एक्जेक्यूट करना स्पिन गेन बाजी खेलने के लिए क्रीस का बहुत अच्छा उप्योग करते हैं ये खराब शौर्ट सेलेक्शन बिलकुर समझ नहीं पाए गेंज को स्पिन गेल माज वापस आते हुए बल्ले बाज पिछली गेन पर बड़े अंकमफर्टबल लगे बाल बाल बचे बल्ले बाज बहतरीन गेन बाजी बल्ले बाज पिछली गेन पर बड़े अंकमफर्टबल लगे बहुती लंबा और उद्जा शौर्ट लगाया है छे रन पूरी तरह नियंत्रन में थे बल्लिबाज अंतिम ओवर्स के लिए विकेट्स को हाथ में रखना बहुत ही इंपोर्टन्ट होगा हवा में दे मारा है देखना होगा क्या गेंद बाज शॉट पिच गेंद की कोशिश करेंगे इस पिच पे तरारा प्रहार बल्लिबाज का छे रन के लिए बढ़िया अर्चा तक खूब सुरच शॉट देखने मिले इस पारी में गेंद सीधा बल्ले के बीच से निकली वहां क्या ये इस 50 को एक बड़ी पारी में तबदिल कर पाएंगे चलो देखते हैं गेंद हवा में लंबा शॉट खेलने का प्रयास और गेंद सीधा फील्डर के हातों में इस विकेट की तलाश थी ने कैप्टन काफी खुश गेंद बास से काफी बास और खेलने का जा हुटता है अगलाव खुश खौश खुश छोटन का फ्टन ने में अबदाएंगे बासी। प्रूबस भासा चार्ष ठारेने का बीच खुश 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 फुश खुश खुश खुश। ये रही पारी की आखरी गेन आपके सामने और ये गेन हवा में ये थ्रोव विकेच से दूर थी इनिंग्स की समापती सलामी बल्लेबाजों को जल्दी पैड़ अप करके वापस क्रीज पर उतरना होगा फील्डिंग टीम पूरी तरह से तयार लग रही है आपर ओपनर्स फील्ड में आते हुए दर्शक पूरे जोश से उनका स्वागत करते हुए बल्लेबाज तयार अपनी पहली गेंट का सामना करने के लिए ओ नजाकत भरा ये शॉट फास्ट आउट फील्ड चार रन मिलेंगे क्या ला जवाब शॉट था और री प्ले में और भी खूबसूरत लग रहा है बल्ले बाजो ने बहुत ही अच्छा रन रेट मेंटेन किया अब तक डिफेंस का अच्छा प्रदर्शन यहाँ पर काफी संबल कर खेल रहे हैं बल्ले बाज लंबी एनिक्स खेला चाहते हैं जबर्दस शॉट कोई नहीं रोख पाएगा इस गेंज को बाउंडरी जाने से विश्वाज बरा शॉट था यह अच्छी बल्ले बाजी जब यह फुल फॉर्म में होते हैं गेंज बाजों के च्छके छुड़ा देते हैं शॉट पर नियंतर नहीं रख पाएगा बल्ले बाज यह पिछ मेरे हिसाब से काफी बैलन्स लग रही है बल्ले बाजी और गेंज बाजी दोनों के लिए आसानी से खेला एक रन के लिए करता हैं रख विए करते हैं बाजी लिंच करता है करता है करते करता है करता है फार फॉर आसानी से दो रन मिल सकते यहाँ अच्छा शौट दो रन मिल सकते यहाँ किसी भी फॉर्मेट में सिंगल्स और डबल्स सबसे महत अपूर होते हैं आसानी से खेला एक रन के लिए अच्छा शौट बस सिंगल ही मिलेगा भीमी गेंट इस पिच पेक अच्छा विकल्प होगा अच्छा शौट है यह बहुत ही अच्छा शौट और गेंट सीधा सीमारेखा के बार सुन्दर टाइमिंग के साथ यह शौट खेला यहां बल्लेबाज ने दर्शकों ने बड़िया माहौल बनाया है आज क्वालिटी क्रिकेट जो देखने मिल रही होने काफी तेज़ दौड लगाई है पहले रन के लिए क्या दो रन मिलेंगी यहां पर क्यात्याओ तेज़ Suppose 5th चड़ स्थन प्हाद की क्यात्व एक क्यां थाई दौबर गल्ल robić है यह चुड़िया होताई। की प्कू़िया हैै थजसे पीशन bil Tu zelfskोब uzें एक्या है मिलें थियाओकि क्वाई करकी दिए स्पिन रहाए, अटाक में! इसके साथ पाउर प्ले समाप्त हुआ! आसानी से खेला एक रन के लिए! बढ़िया थ्रोस टम्स के बेहत करीब! चौका बैतरी शौट बल्ले बाज द्वारा! सुन्दर टाइमिंग के साथ ये शौट खेला यहां बल्ले बाज ने! बढ़िया फार्म में लग रहे बल्ले बाज! वाँ में गई है गेंड! गए गेंड! काफी महनत करने पड़ी ये त्रो कलेक करने में! स्पिन गेंड बाजी खेलने के लिए क्रीस का बहुत अच्छा उप्योग करते हैं ये! अच्छा शौट बस सिंगल ही मिलेगा! तेज करारा शौट चार रन के लिए क्या खूट टाइमिंग थी! विश्वाज बरा शौट था ये अच्छी बल्ले बाजी! गेंड बाजी में बदलाओ तेज गेंड बाज वापस आते हुए! विडॉफ फील्डर को बाउंडरी पर भेज दिया गया है! विटर को लोंुध बाज रहते हुए! कि तरफ लाया गया है जब यह फुल फॉर्म में होते हैं गेंद बाजों के च्छक्के छुड़ा देते हैं आसानी से खेला एक रन के लिए बढ़िया बैक अप इसे कहते हैं गेम अवेरनेस बल्ले बाजों को अब बाउन्डरीस की आवश्क्ता है ये रन रेट बढ़ाने के लिए रक्षात्मक तरीके से खेला अच्छा डिफेंस काफी संबल कर खेल रहे हैं बल्ले बाज लंबी ये निद खेलना चाहते हैं अच्छा शॉर्ट बस सिंगल ही मिलेगा ये छोटी छोटी गलतिया सुधार नहीं पड़ेंगी अगर आपको as a team इस तर पे सफल होना है आत्म विश्वास से खेलते हुए काफी संबल कर खेल रहे हैं बल्ले बाज लंबी ये निद खेलना चाहते हैं गेन की गती से बीट हुए बल्ले बाज रुमान चक गेन बाजी और ये गेन बाज अपनी अंदाज में सेलिबरेट करते हुए पविलिन की और जातो हुए बल्ले बाज बड़े हताश और ये बोल जाए साथ देख रहे हैं बल्ले बाज गेन की लाइन में आने में नाकामियाब क्वालिटी गेन बाजी कप्तान की फील्ड प्लेसमेंट भी काफी अच्छी रही है सिंगल लेकर बल्ले बाज अच्छा स्ट्राइक रोटेशन कर रहे है स्ट्राइक बाशा बाजन की लेकर आने वाजेशधे का रहे हैं लुद्टराइक उन्यान की फील्डा स्ट्राइक 這種 कीवाजान की इंक भील जागजेशफे पील्स स्ट्राइक है मन Colonel मन्20 की फील यख़ल लोगे हैं आसानी से खेला एक रण के लिए अन्तिम ओवर्स के लिए विकेट्स को हाथ में रखना बहुत ही इंपॉर्टन्ट होगा अच्छा शॉर्ट बस सिंगल ही मिलेगा हुआ में गेर और भेजदी है बाउंडरी लाइन के बाहर बड़ा चका इतना असान नहीं है इस शॉर्ट को एक्जिक्यूट करना ठीक से टाइम नहीं कर पाए वहाँ स्टम्स के बहुत करीब थी ये त्रो बढ़िया फील्डिंग सिंगल लेकर बले बाद अच्छा स्ट्राइक रोटेशन कर रहे हैं ये रही पारी की आखरी गेन आपके सामने बहुत अच्छे रनिंग बेट्विन विकेट्स बहतरीन फील्डिंग और बोलिंग का प्रतरशन हमें देखने मिला यहां पर फील्डिंग टीम ने अपने टोटल को देखते हुए उंदा बोलिंग की कप्तान को दाद देनी पड़ेगी जिस तरह उन्होंने अपने बोलर्स को रोटेट किया ये जीत तो इनी की थी